यूं तो जिन्दगी में सीखने और सिखाने का कम हमेशा चलता है लेकिन हम लोग एक जगा भूल जाते हैं कि हमें क्या सिखना चाहिए क्या नहीं सिखना चाहिए हर कोई यह बताता है कि ओरिजिनल चीज लेके मार्केट में आएंगे तो चलेंगे आपके विचार उरिजिनल है तो चलेंगे आपके सामान उरिजिनल है तो चलेंगे सब कुछ उरिजिनल कहां से कोई लाएगा आप भी बताइए जिन्दगी में हम लोग जो कुछ भी सिखते हैं दूसरे की नकल करके हम चलना सिखते हैं परिवार वालों की मदद से इंग्लिस बोली जाएगी उसको लोग सिख लेते हैं लेकिन चाहे जितना भी सिखा जाए सबका में उद्यश होता है जीवन को सुगम बनाना और पैसे कमाना पैसे को लोग ताकत से तोल रहे हैं जबकि ताकत से पैसा आता है कि पैसे से ताकत आती है अभी तक सिख नहीं हो पाया है कुछ लोगों का मलना है कि पल्टिक्स में सफल हो जाएंगे तो पद और पैसा दोनों मिल जाएगा लेकिन आप इतना समझ लेजिए पल्टिक्स की सबसे बढ़िया किताब का नाम भी अर अथिक युग है हमेशा रहेगा इसको कोई नकार नहीं सकता जो इसे नकारने की कोशिश करेगा वो युद्ध हार जाएगा आईसा नहीं है कि ब्यापारी भी स्रिफ ओरिजिनल थिंकिंग और ओरिजिनल माल लेके आते हैं अब आप समझ लेजिए हिंदुस्तान में फ्लिप काइट आया तो हमेशन की नकल करके ओला अगर आया तो उबर की नकल करके तो इस तरह तमाम कमपनियां हैं अगर एयर टेल आई तो उसा फोन को नकल करके उसा अलग बात है कि नहीं चल पाया तो हमें एक दूसरे से सीखना चाहिए और ये कापी राइट और क्या-क्या जो होता है लफडा कि ये सिर्फ मेरी प्रापरिटी है इसा कुछ नहीं होना चाहिए सब लोग दुनिया से सीखते हैं सब लोग सब से सीखते हैं कापी राइट का मतलब तो इतना कठिन हो जाएगा कि कोई कर लिखना भी नहीं सीख पाएगा अगर ये सिद्ध हो जाता है कि ये किसने सीखाया तो उसके परिवार को राइल्टी देने पड़ेगी फिर तो पु किसी का नुकसान नहों बस इस बात का ध्यान रखिए ब्यापार करिए बिजनेस करिए पैसे से ताकत है तो ताकत से पैसा है लेकिन बिना पैसे के कुछ नहीं होने वाले है आप जान लेजिए